हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ola electric scooter के न्यू अपडेट्स के बारे में, जो कि अभी मीडिया में निकल के सामने आ रहा है। जैसा कि आप सभी को पता था कि 1 नवंबर 2021 से ola electric scooter की परचेज विंडो स्टार्ट होने वाली थी, बट ये अभी पॉसिबल नहीं हो पाया है। क्या रीज़न है और ये कब नेक्स्ट परचेज स्टार्ट होने वाली है, इसके बारे में भी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। साथ ही इसमें और एक अपडेट के बारे में मैं आपको बता दूं कि ola electric scooter का एक स्कैम भी चल रहा है, तो उसको आप कैसे पहचान सकते हैं, कैसे जान सकते हैं, इसके बारे में भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही इसका जो टेस्ट ड्राइव का डेट था उसको भी चेंज कर दिया है कंपनी ने, तो उसके बारे में भी इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। मतलब बेसिकली आपको तीन पॉइंट के बारे में, तीन अपडेट के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ा अपडेट के बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूं, जो कि है परचेज विंडो कब से स्टार्ट होने वाली है। जैसा कि आप सभी को पता था कि लास्ट टाइम जब कंपनी ने 15 अगस्त को ola electric scooter काफ़ी धूमधाम से लॉन्च किया था, उसके बाद कंपनी ने बताया था कि 8 तारीख को 8 सितंबर से आप इसको परचेज कर सकते हैं, बट ऐसा उस टाइम नहीं हुआ था, वेबसाइट क्रैश हो गया था। उसके बाद इन्होंने 15 और 16 सितंबर 2021 को एक वेबसाइट वेबसाइट के जरिए उसके थ्रू आप ओला की ऐप पे जाके परचेज कर पा रहे थे। बट उसके बाद भी कंपनी ने बताया कि अब आपको 1 नवंबर 2021 से परचेज विंडो स्टार्ट होगी, मतलब आप 1 नवंबर से परचेज कर सकते हैं, मतलब कि कल से। बट अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये आया है कि कंपनी ने इस बार भी इसको डिले कर दिया है। कंपनी ने ये रीज़न बताया कि उनके हाई डिमांड के चलते, उनके इलेक्ट्रिक स्कूटर पे हाई डिमांड आ रहा है उनको, तो उनको वो पूरा अभी नहीं कर पा रहे, जिसके वजह से जो नेक्स्ट परचेज विंडो स्टार्ट होने वाला था 1 नवंबर से, उसको ये कंपनी ने बंद कर दिया है। तो नया परचेज विंडो कब स्टार्ट होगा इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। तो नेक्स्ट जो परचेज विंडो स्टार्ट होने वाला है, इसके लिए भी आपको काफ़ी लंबा वेट करना पड़ेगा, मतलब आप मान के चलिए 1 से डेढ़ महीने अभी आपको वेट करना होगा। कंपनी ने यहाँ पे डेट बताया 16 दिसंबर 2021 से आप Ola electric scooter S1 और s1pro को परचेज कर पाएंगे। मतलब 16 दिसंबर 2021 से परचेज विंडो स्टार्ट हो रही है, तो आपको ओला ऐप पे 16 दिसंबर से परचेज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कंपनी के, जैसा कंपनी बता रही है, इतनी बड़ी कंपनी है, तो यहाँ पे काफ़ी लेट हो जा रहा है कंपनी को ये सारी चीज़ें करने के लिए। और कंपनी काफ़ी लंबा दावा करती है कि हमारे पास इतना पावर है, मतलब मेन पावर है, इतना हम लोग फैसिलिटी दे रहे हैं दुनिया के, हम इतने बड़े मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है हमारे पास। तो यहाँ पे इनको ये दिक्कत हो रहा है। कंपनी ने एक रिपोर्ट साझा किया था जिसमें बताया था कि कंपनी के जो पहले से बुकिंग आए हुए हैं उस स्लॉट को पूरा करने में लगे हुए हैं, व्यस्त हैं, इस वजह से जो परचेज़ है उसको थोड़ा सा डिले किया गया है और इनका वेबसाइट अभी वैसा काम नहीं कर पाया है। तो ये कुछ अपडेट है। तो अगर आप माने, अगर देखें तो ओला इलेक्ट्रिक को जैसा एक बड़ा बड़ा ब्रांड है, तो हमें इस पर विश्वास होता है कि चलो भाई ओला बड़ा ब्रांड है तो ये चीज़ें ये दे देगा। अगर छोटी कंपनी रहती तो क्या आप इस पर इतना विश्वास कर पाते? इतना जो ये लोग चेंज कर रहे हैं, डेट चेंज कर रहे हैं, डिलीवरी डेट चेंज कर रहे हैं, फिर टेस्ट ड्राइव का डेट चेंज कर रहे हैं, तो क्या आप इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को लेते हैं अगर ये दूसरी ब्रांड का होता? तो मेरा जैसा कि मुझे लगता है कि आप शायद नहीं लेते, आप कैंसिल करवा देते और अपना फुल्ली पेमेंट ले लेते हैं। बट यहाँ पे ओला है तो काफ़ी लोगों को विश्वास है कि भाई ये बड़ा ब्रांड है तो ये चीज़ें सही देंगे, और ऐसा है भी, बट ये थोड़ा सा ये है कि ये मुकर जा रहे हैं बात से, बस इतना सही मेन प्रॉब्लम है। चलिए अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें तो जो नेक्स्ट अपडेट है जो कि है स्कैम का। Ola Electric Scooter का एक स्कैम चल रहा है, जैसा कि एक है डीलरशिप का। काफ़ी लोगों के पास फ़ोन आ रहा है, मेरे पास भी एक फ़ोन आया था एक बंदे का, आप लोगों में से एक सब्सक्राइबर है, उनका फ़ोन आया था, I think उनका नाम था राज, दिल्ली से फ़ोन आया था। तो वो लोग बता रहे थे कि उनके पास भी स्कैम के तरफ से मतलब स्कैम किया जा रहा है और उनके से बैंक अकाउंट में उनसे पैसा लिया जा रहा है, कोई आठ हज़ार बोल रहा है तो कोई पाँच हज़ार करके ऐसे मांग रहा है। तो कंपनी ने यहाँ पे ऑफिशियल स्टेटमेंट भी जारी किया है, आप ओला की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं, ऊपर में ही आपको दिख जाएगा, उस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे अपडेट ये है कि Ola Electric Scooter का कोई भी ऑफलाइन काम नहीं चल रहा है या आप कोई भी डीलरशिप भी इसका नहीं है। और इसको आप अगर ऐसा कुछ आता है, आपके पास फ़ोन आता है या कॉल आता है तो आप इसका कंप्लेन भी कर सकते हैं या आप इनको मेल भी कर सकते हैं। अगर आप इसके थ्रू मतलब इस, इस स्कैम में फंस जाते हैं या इसमें कंपनी का कोई हाथ नहीं है तो इसमें आपका पैसा भी रिफ़ंड नहीं होता है। तो यहाँ पे मैं एक आपको स्क्रीनशॉट लगा दे रहा हूँ, आप इसको आराम से पढ़ लीजिएगा। तो अपडेट यही है कि Ola Electric Scooter का कोई भी डीलरशिप नहीं है। अगर आपको सोशल मीडिया पे या फिर व्हाट्सअप या फेसबुक कहीं पे भी अपडेट आता है कि हम Ola Electric Scooter सेल कर रहे हैं तो आप हमसे ले सकते हैं, तो उस पर नहीं रहिएगा क्योंकि Ola Electric Scooter का कोई भी डीलरशिप अभी तक इंडिया में नहीं है। सारा काम ऑनलाइन होता है और इनका एक ही ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसी वेबसाइट के थ्रू आप परचेज़ कर सकते हैं, सारा कुछ इसी के थ्रू कर सकते हैं। परचेज तो आपको ओला की ऐप से होता है, मतलब सारे डिटेल्स आप ओला की जो वेबसाइट है वहाँ से चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें जो कि टेस्ट ड्राइव के बारे में। जैसा कि आप सभी को कंपनी ने बताया था कि 10 नवंबर से वो अपनी टेस्ट ड्राइव देने वाले हैं, बट यहाँ पे अभी इसको पोस्टपोन कर दिया गया है, जो कि जो परचेज अभी फेल्ड हुआ है एक नवंबर को और जो नया परचेज स्टार्ट होने वाला सोलह दिसंबर को, इसके इसके वजह से यहाँ पर टेस्ट ड्राइव भी आपको आगे पोस्टपोन कर दिया गया है। पहले बताया जा रहा था दस दस नवंबर को, उससे पहले बताया जा रहा था कि पच्चीस अक्टूबर से टेस्ट ड्राइव स्टार्ट होने वाला है। तो यहाँ पे कंपनी ने बताया है कि इसी साल नवंबर के मंथ में, नवंबर के एंड तक आपको टेस्ट ड्राइव दे दिया जाएगा। बट कंपनी ने यहाँ पे कोई भी डेट साझा नहीं किया, मतलब एक डेट नहीं बताया कि इसी डेट को आपको टेस्ट ड्राइव स्टार्ट होने वाला है। बट कंपनी ने बताया कि आगे जाके हम इसका टेस्ट ड्राइव का डेट फाइनल कर देंगे जो कि नवंबर के एंड तक होने वाला है। तो ये था तीसरा अपडेट। तो यहाँ पे अगर हम इसके बात करें ओवरऑल क्या परफॉर्मेंस है, तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो अगर आप इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को लेना चाहते हैं, प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया पेट्रोल का, तो इसके लिए आपको काफ़ी लंबा वेट करना होगा क्योंकि जो लोग को 25 नवंबर से स्टार्ट होने वाला था डिलीवरी, अब उनको पोस्टपोन कर दिया गया है डिलीवरी को भी। तो यहाँ पे आपको काफ़ी लंबा इंतज़ार करना होगा। अगर नए बंदे परचेज करते तो उनको मान के चलिए कि मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई तक उनको डिलीवरी मिलने वाली है, लगभग छः महीने लग जाएंगे। तो अगर आपको जल्दी है तो कोई और ब्रांड में ले सकते हैं। अगर आपको वेट करना है, Ola Electric Scooter लेना है तो आप वेट भी कर सकते हैं, क्योंकि इसका डिलीवरी होने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा अभी। तो यही कुछ अपडेट था आप लोगों के साथ शेयर करना था। आप मुझे कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसा लगा है। आगे आने वाले वीडियो में आपको एथर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूं, तो अगर आप लोग एथर एनर्जी इलेक्ट्रिक स्कूटर में इंटरेस्ट रखते हैं तो वो नेक्स्ट वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए RIDE WITH BIKE.